हाय फ्रेंड्स, मैं आज शेयर करने जा रहे हैं खील की खीर। हर किसी के घर में थोड़ा बहुत खील तो रह ही जाते हैं और हम सोचते रहते हैं कि इस खील से हम ऐसा क्या बनाएं जो हर किसी को बहुत पसंद आए। यकीन मानिए, एक बार आप खील से बनी हुई खीर खाएंगे तो चावल से बनी हुई खीर खाना आप भूल जाएंगे। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। तो आइए फ्रेंड, देर ना करते हुए रेसिपी देख लेते हैं। एक पैन के अंदर ऐड कर देंगे एक टेबलस्पून भर के घी। घी को हल्का गर्म होने देते हैं। घी हल्का गर्म हो गए हैं। अब ऐड कर देंगे मुट्ठी भर काजू। काजू को तब तक फ्राई होने देंगे जब तक काजू का कलर हल्का चेंज ना हो जाए। काजू का कलर हल्का चेंज हो गए हैं। अब ऐड कर देंगे मुट्ठी भर किशमिश। काजू के साथ किशमिश को मिक्स करते हुए तब तक फ्राई करेंगे जब तक किशमिश पूरी तरीके से फूल नहीं जाते। सारे किशमिश जो है देखिए फूल चुके हैं। अब सारे काजू और किशमिश को पैन से बाहर निकाल लेंगे। पैन के अंदर जो बची हुई घी है उस घी के अंदर ऐड कर देंगे एक कटोरी खील। घी के साथ खील को मिक्स करते हुए स्लो फ्लेम पर भुनेंगे पाँच से छः मिनट के लिए। खील को स्लो फ्लेम पर भुनते हुए पाँच से छः मिनट हो चुके हैं। अब गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे। अब इस खील के पैन को साइड में रख देंगे। एक लीटर दूध को गर्म होने के लिए बैठा दिए हैं। अब दूध के अंदर बॉयल आने देंगे। दूध के अंदर बॉयल आ चुके हैं। अब गैस के फ्लेम को मीडियम पर रखते हुए दूध को गाढ़ा होने के लिए छोड़ देंगे। दूध के ऊपर और साइड में जो मलाई जमते जा रहे हैं उसको छुड़ाते हुए दूध के साथ मिक्स करते जाएंगे। ऐसा करने से खीर का जो टेस्ट है बहुत ही बढ़िया आते हैं। दूध गाढ़ा होके 600 सौ एम एल के जितना हो गए हैं। अब ऐड कर देंगे दो पीस इलायची और चार टुकड़ा तेज़पत्ता। दूध के साथ इलायची और तेज़पत्ता को मिक्स करते हुए पाँच से छः मिनट के लिए दूध को और थोड़ा सा गाढ़ा होने के लिए छोड़ देंगे। दूध देखिए गाढ़ा होके आधा लीटर के जितना हो गए हैं। अब ऐड कर देंगे खील।
दूध के साथ kheel को मिक्स करते हुए सारे kheel को दूध के अंदर डाल देंगे, जिससे कि हर एक kheel जो है वो एकदम सॉफ्ट हो जाए। kheel को दो मिनट के लिए स्लो फ्लेम पर पकने के लिए छोड़ देंगे। kheel को स्लो फ्लेम पर पकते हुए दो मिनट हो चुके हैं। अब ऐड कर देंगे 60 ग्राम चीनी। चीनी अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं आप। गैस के फ्लेम को स्लो पर रखते हुए kheel को छः से सात मिनट के लिए सॉफ्ट होने के लिए छोड़ देंगे। kheel को स्लो फ्लेम पर पकते हुए छः से सात मिनट हो चुके हैं। अब ऐड कर देंगे फ्राई किया हुआ काजू किशमिश। kheel के साथ काजू किशमिश को मिक्स करते हुए स्लो फ्लेम पे पकने के लिए छोड़ देंगे दो मिनट के लिए। खीर को पकते हुए दो मिनट हो चुके हैं। खीर को सर्व करने से पहले सारे तेजपत्ता को खीर से बाहर निकाल देंगे। kheel की खीर बनके एकदम रेडी हो चुके हैं। अब गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे। गैस के फ्लेम को बंद कर दिए हैं। अब खीर को सर्व कर लेते हैं एक बाउल के अंदर। एक बार इस तरीके से kheel से बनी हुई खीर को ज़रूर बनाइए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये रेसिपी कैसा लगा। आज बस इतना ही। कल मिलेंगे दूसरे किसी रेसिपी के साथ। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।